ये देखिए, यहाँ पर मैंने अठारह फंदे लिए हैं, चौदह फंदे सात के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार सात सात फंदे लिए हैं तो चौदह फंदे प्लस चार फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, दो फंदे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और दो फंदे स्टिच के लिए तो अठारह फंदे नीचे से बेस देने के लिए दो रॉ उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं पहली रॉ सीधी साइड। एस स्लिप करेंगे, रिपीट Pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए, यहाँ पर मैंने दो फंदे उल्टे बुने, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली, दो फंदे सीधे। ये सात फंदों का Pattern है, दो, चार, छः, सात। फिर से Pattern को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो Pattern कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस्टेज सीधा बुनेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है। दूसरी रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बनाएंगे हर बार। दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए, यहाँ पर मैंने दो फंदे सीधे बुने, पांच फंदे उल्टे, फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में दो फंदे सीधे, एक, दो, स्टिच उल्टा। तीसरी रो सीधी साइड सेम पहली रो की तरह ही बुनेंगे, एस्टिच स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए, यहाँ पर मैंने दो फंदे उल्टे बुने, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली, दो फंदे सीधे। फिर से इस Pattern को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस्टिच सीधा बुनेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच उल्टा। पांचवी रो सीधी साइड फिर से सेम पहली रो की तरह ही बुनेंगे। ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट Pattern स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक, दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो फंदे उल्टे बुने, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली, दो फंदे सीधे। फिर से Pattern को रिपीट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक, दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस सीधा। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच उल्टा। सातवीं रो सीधी साइड सेम फिर से पहली रो की तरह ही बुनेंगे। ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट Pattern स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक, दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो फंदे उल्टे बुने, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली, दो फंदे सीधे। फिर से Pattern को रिपीट करते जाएंगे। तो देखिए दो फंदे उल्टे, एक, दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक, दो, ऐसे सीधा बुनेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच उल्टा।
नौवीं रो है, सीधी साइड है। एस स्लिप करेंगे, रिपीट Pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो फंदे उल्टे बुने, दो फंदे सीधे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। फिर से इस Pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस स्टिच सीधा। नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में दो फंदे सीधे, एक, दो, एस स्टिच उल्टा। ग्यारह रो है और सीधी साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट Pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो फंदे उल्टे बुने, दो फंदे सीधे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। फिर से Pattern को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस स्टिच सीधा बुनेंगे। ग्यारह रो कंप्लीट हो गई है। बारह रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, एस स्टिच उल्टा।
तेरह रो सीधी साइड, फिर से सेम नौवीं रो की तरह ही बुनेंगे। एस स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो फंदे उल्टे बुने, दो फंदे सीधे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। फिर से इस Pattern को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस्टिच सीधा। तेरह रो कंप्लीट हो गई है। चौदह रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, एस्टिच उल्टा। पंद्रह रो सीधी साइड, फिर से सेम नौवीं रो की तरह ही बुनेंगे, एस्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट Pattern स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो फंदे उल्टे बुने, दो फंदे सीधे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। फिर से Pattern को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस्टिच सीधा बुन लेंगे। पंद्रह रो कंप्लीट हो गई है। सोलह रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में दो फंदे सीधे, एक, दो, एस्टिच उल्टा।
तो ये देखिए सोलह रो कंप्लीट हो गई है और हमारा Pattern भी कंप्लीट हो गया है। आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फिर से हम इसे पहली रो से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी सोलह रो रिपीट करते जाएंगे और ये Pattern बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ कार्डिगन में, लेडीज़ जैकेट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के स्वेटर में अप्लाई कर सकती हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए कि आपको हमारे पैटर्न्स कैसे लगते हैं। अगर आपको हमारे पैटर्न्स पसंद आते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से हाजिर होते हैं ऐसे ही और नए नए से Pattern लेकर। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।